सकारात्मक सोच को आओ सारे भारत में फैलाएं सकारात्मक उर्जा का आओ सब में संचार कराएं और उसके लिए समय निर्धारित किया गया है सुभा 6 बजे, 9 बजे, 12 बजे, 3 बजे, शाम 6 बजे, 9 बजे और इस तरह से अलग-अलग कारिकर्मों को लेकर उद्यमना पोजिटिव शो आ रहा है सुभा सुभी चार शलोक और सकारात्मक समचार सुनेंगे 6 बजे, और 9 बजे, सुभा आरजे सियंस की बात, डेली ब्रोडकास्ट के साथ 12 बजे, आप पोजिटिव मीडिया डायलोक को देखेंगे, सुनेंगे और सायम 3 बजे, आडियो शो होगा, जो आडियो बुक्स तयार की जा रही है आजादी की अमरित गाथा और अमरित काल का सकारात्मक भारत के अलग-अलग अंकों को अलग-अलग दिन सुनने को मिलेगा और सायम 6 बजे, नेशन वाइट वर्ल्ड वाइट देखेंगे, आप सुनेंगे और सायम 9 बजे रात को दिन भर की समिक्षा के साथ आपको मनुरंजन भी देखने को मिलेगा और क्या कुछ कर पाते हैं उसके लिए आप तयार रहिए क्योंकि RGS PBH अब आ गया है आप सब के लिए तो बताना चाहेंगे कि 29 मार्च जो हमारे सहित अकादमी पुरसकार विजेता पदमश्री से सम्मानित भुवानी पुरसाद मिश्र सहित कार थे उनका जन्मदिन है और RGS PBH उन्हें कोटी-कोटी नमन करता है उनके सहित की सेवावूं के लिए उनके मुखे रचनाएं गीत फरोष, बुनी हुई रस्ती, नीली रेखा तक, मानसरोवर, आनाम तुम आते हो, त्रिकाल संध्या, चकित है दुख और अंधेरी कविताएं हिंदी के प्रसिद्ध कवी और गांधिवादी विचारक थे भवानी प्रशाद, मिश्र और ये दूसरे तार सब तक के एक प्रमुख कवी हैं और मिश्र जी विचारों, संसकारों और अपने कारियों में पूनता गांधिवादी हैं और गांधिवाद की स्वच्छता, पा पाठ प्रवाह के कारण बहुत ही लोकप्रिये हुई तो इस तरह से हम अलग-अलग महानुभावों के बारे में महापूर्शों के बारे में सोतनता से नानियों के बारे में आप तक चानकारी पहुंचाते रहेंगे और अब आईए आर्जेस पीबीएच उद्यमन्ना मीडिय शो में आपको लिये चलते हैं जो की प्रसिद्ध साहितकार थे राष्ट कभी मैथली शरण गुप्त के छोटे भाई सियाराम शरण गुप्त 29 मार्ज को आपकी पूनिती थी है और आप पर भी गांधी जी का काफी प्रभाव था और इसलिए आपकी रचनाओं में करुणा सत्य अहिंसा के मार्मिक अभिव्यक्ति मिलती है और हिंदी साहित्य में सियाराम शरण गुप्त को एक कभी के रूप में विशेश ख्याती प अनाया खंड काभ्य अनात आद्रा विशाद दुर्वादल बापू काभ्य ग्रंत दैनिकी नकूल जैहिंद उपनियास अंतिम आकांक्षा और तथा नारी और गोध प्रमुख रचनाए रही हैं सियाराम शरण गुप्त जिने की राष्ट्र कभीर के नाम से चाना जाता है आपके बड़े भाई मैथली शरण गुप्त को तो आरजेस बहनों भाईयों आप सब तक इस तरह की और भी चीज़ें पहुँचाई जाएंगी आने वाले दिनों में तो इंतिजार आएंगे